आईपीओ मार्केट में आपकी दुविधा और बढ़ने वाली है बिकॉज एक और आईपीओ जिसका नाम है मोतीसंस ज्वेलर्स लिमिटेड, उसका आईपीओ आने वाला है। बिल्कुल बेस से लेके एडवांस सारे पॉइंट्स को कवर करेंगे और इस आईपीओ का स्पेशली ग्रे मार्केट में बहुत एक्स्ट्रा डिमांड चल रही है, उसे भी कवर करेंगे। अगर बेसिक्स की बात करें तो 1997 में कंपनी इंकॉर्पोरेट हुई थी। ज्वेलरी मेकिंग का कंपनी काम करती है। Gold, diamond, kundan, silver, pearl, platinum and other metals में भी अच्छा खासा काम कर रही है। इनका फ्लैगशिप स्टोर लोकेटेड है जयपुर में। Because I am also from the same region, मैं आपको दो अंदर की बात बता सकता हूं। पहला, मेरे खुद के शादी की शॉपिंग एक अच्छा खासा पोर्शन यहीं से हुआ था। सेकंड इंपॉर्टेंट और काफी इंटरेस्टिंग पॉइंट, ये कहा जाता है कि ज्वेलरी मार्केट स्पेशली सिल्वर में पूरे के पूरे जयपुर के लोकेशन में प्राइस ओपन होती है मोतीसंस के प्राइस से। इतना ये कमांड रखते हैं अपने पर्टिकुलर लोकेलिटी में। नेक्स्ट अगर हम आईपीओ की डेट्स की बात करें तो एटीन्थ ऑफ दिसंबर को आईपीओ ओपन होगा, ट्वेंटिएथ ऑफ दिसंबर को आईपीओ क्लोज होगा and most probably next week में ही इस आईपीओ की लिस्टिंग हो जाएगी। 250 शेयर्स का एक लॉट है, 13,750 रुपीस का एक लॉट होने वाला है। एचएनआई स्मॉल कैटेगरी में आपको 15 लॉट्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा और एचएनआई बिग कैटेगरी में 73 लॉट्स के लिए। रिटेल के लिए 35% का एलोकेटेड कोटा है, एचएनआई के लिए 15% का एंड क्यूआईबी के लिए 50% का। मतलब इस कोटा के कंप्लीट पोर्शन को ध्यान में रखते हुए या तो रिटेल या फिर एचएनआई बिग हमारे लिए अट्रैक्टिव होगा अगर हमें इस आईपीओ में अप्लाई करना है तो। इस आईपीओ का साइज है मात्र 151 करोड़। मतलब आप समझ सकते हो कि तो बहुत छोटी साइज का आईपीओ है, तो इसमें डिमांड काफी अच्छी होना काफी ज्यादा एक्सपेक्टेड है। प्राइस बैंड भी छोटा है at the same time, 52 rupees से लेके 55 रुपीस का प्राइस बैंड है। रिटेल में कट ऑफ प्राइस चूज करनी होती है और एचएनआई कैटेगरी में आपको चूज करना होता है 55 का प्राइस जो आपको टाइप करना पड़ेगा। एनएसई बीएसई दोनों पे लिस्टिंग होगी। अगर हम बात करें ऑब्जेक्ट ऑफ द इशू की तो सबसे पहला ऑब्जेक्टिव है कुछ अपनी बोरिंग्स को रीपे करना चाहते हैं, वर्किंग कैपिटल को फंड करना चाहते हैं। आपको पता ही एक ऐसा बिजनेस है जहां पे अच्छे खासे वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट होती है and general corporate purpose. Financials की बात करें तो 2021 में 275 करोड़ के थे टोटल एसेट्स, जो बढ़ते बढ़ते 348 करोड़ पे पहुंच गए हैं। रेवेन्यू भी 213 करोड़ से बढ़ते बढ़ते पिछले दो सालों में 366 करोड़ में पहुंच गया है। रेवेन्यू की पिछले एक साल में ग्रोथ रेट रही है 16.64% की। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो 9.67 करोड़ जो 2021 में था वहां से डबल हो चुका है 2023 में 22.2 करोड़ पे। प्रॉफिट की ग्रोथ यानी कि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की ग्रोथ रेट पिछले एक साल में रही है 50.51% की, जो काफी अमेजिंग हो जाती है। वैल्यूएशन के इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स की बात करें तो पी रेशियो आ रहा है 24.39 का, रिटर्न ऑन इक्विटी है 17.56% का, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है 30.04% का। जब भी किसी भी कंपनी का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड ज्यादा होता है as compare to return on equity, मतलब ये कि कंपनी अपनी जितने भी डेट उठा रही है उसे काफी एफिशिएंटली यूज कर पा रही है। या तो कंपनी जो डेट उठा रही है वो काफी लो रेट पे उठा रही है, या फिर डेट को उठाने के बाद जो रिटर्न जनरेट कर पा रही है वो काफी हाई है, काफी एफिशिएंट है। रिटर्न ऑन नेटवर्थ है 16.15% का, डेट टू इक्विटी रेशियो 3.32 का थोड़ा सा ज्यादा है, ईपीएस 3.42 के आसपास है।
पीयर कंपैरिजन पे जाए उससे पहले अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है किसी भी फैमिली मेंबर के नाम से तो डिस्क्रिप्शन को चेकआउट कर लीजिएगा। साथ ही अगर आप mutual funds में इन्वेस्टमेंट करने के लिए हमारी टीम की हेल्प चाहते हैं तो डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, चेकआउट करना मत भूलिएगा। पहला पीयर कॉम्पिटिटर हमारे सामने निकल के आता है डीपी आभूषण, जिसका पी रेशियो चल रहा है 29.09 के आसपास। गोल्डमैन इंटरनेशनल लिमिटेड जिसका पी रेशियो है 27.55, थंगमैल ज्वेलरी जिसका पी रेशियो चल रहा है 24 के आसपास का। मतलब ये कंपनी अपने कॉम्पिटिटर के ऑलमोस्ट कॉम्पिटिटिव प्राइस पे पी रेशियो के साथ यहां पे हमारे सामने लेके आ रही है अपने आईपीओ को। पर इंटरेस्टिंग पॉइंट ये है कि पिछले एक साल में इसने अपने रेवेन्यूज को और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स को स्पेशली 50% से बढ़ाया है, जो पॉजिटिव हो जाता है। आईपीओ का साइज छोटा है इसलिए अलॉटमेंट के चांसेस कम रहेंगे, ये इस आईपीओ का कंप्लीट नेगेटिव हो जाता है। Finally as per sources grey market premium की बात करी जाए तो इस आईपीओ में ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है 80-85% से ऊपर का। मतलब ग्रे मार्केट के अकॉर्डिंग इस आईपीओ में हेवी लिस्टिंग गेन्स की एक्सपेक्टेशंस बनी हुई है। तो ग्रे मार्केट में ये आईपीओ काफी ज्यादा हॉट चल रहा है। और वैसे भी आप जानते होंगे कि एसएमई मार्केट में छोटे साइज के आईपीओ में जयपुर का मार्केट काफी ज्यादा एक्टिव रहता है और वहीं की ये कंपनी है। मुझे लग रहा है इसी का कारण है कि ग्रे मार्केट का प्रीमियम इसका काफी हाई चल रहा है और अट्रैक्टिव भी लग रहा है। प्लस छोटी प्राइस एंड छोटी साइज का आईपीओ एनी which ways काफी अट्रैक्टिव लगता है आईपीओ मार्केट के लिए। ये रीजंस हो सकते हैं। आपको कैसा लगा ये आईपीओ? मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है on the face of it. जो डिटेल्स मैंने स्टडी करी है उसके अकॉर्डिंग आपकी क्या ओपिनियन बन रही है कमेंट करके बता दीजिएगा। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक एक इंपॉर्टेंट Term Insurance पे वीडियो नहीं देखा है तो आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, उसे क्लिक कर दीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है, नया आप सीखने वाले हो। See you very soon.